नमस्कार दोस्तों, मैं ललित सोनी DRISHTI IAS की news on map India series में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग भारत से जुड़ी हुई कुछ लोकेशंस के बारे में बात करेंगे जो कि पिछले हफ्ते चर्चा में रही है और ये लोकेशंस आपके एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे एक प्रैक्टिस क्वेश्चन जो आपको पिछले हफ्ते दिया गया होगा। तो क्वेश्चन था, निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। आपके सामने तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको तीन स्टेटमेंट को सही मानते हुए देखना है कि किस प्रजाति का यहाँ पे वर्णन किया जा रहा है। ठीक है, इन्हें मणिपुर में कहुआई पुइना के नाम से जाना जाता है, कहुआई पुइना। ठीक है, पहली चीज। दूसरा है, ये उत्तरी चीन, पूर्वी मंगोलिया और सुदूर पूर्वी रूस से दक्षिण अफ्रीका की ओर पलायन करते हैं, यानी कि माइग्रेटरी स्पीसीज है। तीसरा है, ये मुख्य रूप से कीट भक्षी होते हैं, यानी कि इंसेक्टिवोरस होते हैं। ठीक है, आपको देखना है कि अभी किस प्रजाति के बारे में बात कर रहे हैं, Siberian crane, Amur falcon, black kite या फिर एशियाई फ्लाई कैचर। ठीक है, तो यहाँ पे जो ये बात हो रही है वो हो रही है अमूर फाल्कन की। अमूर फाल्कन अभी चर्चा में इसलिए था कि मणिपुर ने आ, इनके हंटिंग को, इनके शिकार को बैन कर दिया है, क्योंकि आपको पता है कि ये इस वक्त अक्टूबर के आसपास ये जनरली मणिपुर और नागालैंड के एरियाज में आते हैं, फिर ये आगे जो है अफ्रीका की तरफ निकल जाते हैं। तो इनका एक स्टॉप ओवर होता है यहाँ पे, और सिंस ये आने वाले थे तो इसलिए यहाँ पे इनके शिकार पे प्रतिबंध लगा दिया गया था। ठीक है, इसलिए ये चर्चा में था। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो सही उत्तर है। यहाँ पे इनको लोकली कहुआई पुइना नाम से जाना जाता है, वहां पे अमूर फाल्कन नाम से एक त्योहार भी मनाया जाता है। तो आप ये सब चीजें थोड़ी ध्यान रखिएगा। यहाँ देख लीजिए, कुछ इस तरीके का ये पक्षी दिखता है। खबर के बारे में आपको बता चुका हूं। फिलहाल जो बात हो रही है वो मणिपुर राज्य की हो रही है, जहां पे इनके शिकार पे प्रतिबंध लगाया गया है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें इनके जो माइग्रेटरी रूट के बारे में, पलायन के जो इनका मार्ग रहता है उसको देखना है अगर आपको, तो ये देखिए यहां से कहीं चाइना, पूर्वी चाइना, मंगोलिया या फिर सुदूर रूस से ये आते हैं पलायन करते हुए भारत में। यहाँ मणिपुर और नागालैंड की तरफ इनका स्टॉप ओवर होता है और उसके बाद ये सब कॉन्टिनेंट को क्रॉस करते हुए यहाँ पे अफ्रीका या you can say African continent के दक्षिणी भागों में जाकर के वहां पे अपनी सर्दियां बिताते हैं। ठीक है, तो ये बात हो गई आपकी अमूर फाल्कन की, और ये इसी वजह से चर्चा में था। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ ऐसी चीजें दे रखी है जो आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये माइग्रेटरी बर्ड्स है, यानी कि ये पलायन करने वाले पक्षी है। इसके अलावा इनका रूट मैं आपको बता चुका हूं। अगर आईयूसीएन स्टेटस के बारे में बात करें, ठीक है, तो आईयूसीएन स्टेटस के हिसाब से ये लीस्ट कंसर्न है। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारे दो सेंटर्स पे जयपुर यहाँ पे सात अक्टूबर से क्लासेस स्टार्ट होने वाली है आईएएस जीएस फाउंडेशन बैच की, और वहीं पे अगर हम लखनऊ की बात करें तो हिंदी माध्यम के यूपीएससी जीएस फाउंडेशन कोर्स के बैचेज 18 अक्टूबर से सुबह साढ़े ग्यारह बजे स्टार्ट होने वाले हैं। तो अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं eight seven five zero one eight.
87501। ठीक है, तो हमारी जयपुर शाखा और लखनऊ शाखा में यूपीएससी के आईएएस जीएस के फाउंडेशन बैच स्टार्ट होने वाले हैं। उसके लिए आप अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली शाखा पे विजिट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले सवाल के साथ स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। यह कार्गो की मात्रा के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। दूसरा स्टेटमेंट है यह भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है। तीसरा है इसे कांडला बंदरगाह नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अब आपको बताना है किस बंदरगाह के बारे में बात की जा रही है। पहला है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, दूसरा दीनदयाल बंदरगाह, तीसरा मरमोगांव और चौथा है कोची। ओके, जब हम बात कर रहे हैं कांडला बंदरगाह की तो आपको पता होना चाहिए कांडला का दूसरा नाम या दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका सही उत्तर है। ये अगर हम बात कर रहे हैं मात्रा के हिसाब से तो ये सबसे बड़ा बंदरगाह है और ये पश्चिमी तट पर स्थित है। ठीक है, इसकी लोकेशन देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे आप पाएंगे कि ये जो एरिया है आपका गुजरात का एरिया है और यहाँ पे Kandla port इस तरीके से आपको मिलेगा और ये वेस्टर्न कोस्ट के ऊपर है। इसके अलावा और भी बहुत प्रोमिनेंट बंदरगाह जो है पश्चिमी तट पर स्थित होंगे, जैसे कि आपका मुंबई पोर्ट है, दूसरा जवाहरलाल नेहरू नवा शेवा पोर्ट जिसे कहा जाता है। उसके अलावा यहाँ पे आपको देखेंगे मरमागांव पोर्ट है, उसके बाद न्यू मंगल मंगलूरी मंगलुरु पोर्ट है और उसके बाद कोची पोर्ट है। ठीक है, इसके अलावा वैसे ही पूर्वी तट पे भी काफी यहाँ पे बंदरगाह है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि बहुत प्रोमिनेंट और इंपॉर्टेंट जो है विशाखापट्टनम आपको पता होगा, दूसरा कोलकाता, हल्दिया, पारादीप, ये सभी सारे जो बंदरगाह है जो आपको याद रखने की जरूरत है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि रणथंभौर टाइगर रिजर्व के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है यह अरावली और विंध्य पर्वतमाला के जंक्शन पर स्थित है। दूसरा है दक्षिण में चंबल नदियां और उत्तर में बनास नदी बाघ अभ्यारण्य को घेरती है। सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। ठीक है, रणथंभौर अभी चर्चा में इसलिए था कि यहाँ पे एक इलीगल you can अवैध रूप से कंस्ट्रक्शन किया जा रहा था और वहां के फॉरेस्ट रेंजर्स जो होते हैं उन्होंने इसको रुकवा दिया था, इसकी वजह से ये चर्चा में था। चलिए पहला देखते हैं, अरावली और विंध्य पर्वतमाला के जंक्शन पर स्थित है। देखते हैं मैप। पहली बात तो ये राजस्थान में स्थित है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो एरिया है ये रणथंभौर का एरिया है, रणथंभौर नेशनल पार्क का, सो ये राजस्थान में स्थित है। ठीक है, दूसरी बात हम लोग यहाँ देखेंगे कि ये कहा जा रहा है ये अरावली और विंध्याचल के जंक्शन पे स्थित है। देखिए ये अरावली कुछ इस तरीके से है यहाँ पे, ठीक है, और ये विंध्याचल है, ठीक है, और ये यहाँ पे इस तरीके से कहीं लोकेटेड है रणथंभौर, तो ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, दूसरी बात यहाँ पे आप पाएंगे कि रणथंभौर कहा गया है कि दो नदियों के बीच में स्थित है, तो आप देखिए ये जो नदी है यहाँ पे इसके पार्ट में यहाँ पे बनास नदी है और दूसरी ये जो नदी है ये आपकी चंबल है जो कि जाकर के यमुना में मिलती है। ठीक है, तो ये बात भी सही है कि रणथंभौर इन नदियों के बीच में स्थित है। ठीक है, तो आ जाते हैं वापस सवाल पे। पहला स्टेटमेंट सही है क्योंकि अरावली और विंध्य पर्वतमालाओं के जंक्शन पर स्थित है। दूसरा है कि चंबल नदी और यहाँ पे आप आएंगे उत्तर में बनास नदी इसको घेरती है, तो ये बात भी सही है। ऑप्शन सी जो है वो आपका सही उत्तर होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री।
हाल ही में कौन सा अभ्यारण्य टाइगर रिजर्व का दर्जा मांग रहा है? रातापानी अभ्यारण्य, बांधवगढ़ अभ्यारण्य, सरिस्का और सुंदरवन। ओके, रिसेंटली चर्चा में रहा है रातापानी। रातापानी चर्चा में इसलिए रहा है क्योंकि ये अभ्यारण्य का दर्जा, टाइगर रिजर्व का दर्जा मांग रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका सही उत्तर है। सिंस न्यूज आपको बता दी है कि चर्चा में क्यों था, तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे जब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो यहाँ पे ये जो है रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि टाइगर रिजर्व होने का दर्जा मांग रही है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग इस एरिया की बात करें, मध्य प्रदेश में प्रोटेक्टेड एरियाज की बात करें, तो काफी इंपॉर्टेंट एरियाज यहाँ मिलेंगे आपको, जैसे कुनो। कूनो आपको पता है कि चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोग्राम के लिए काफी फेमस रहा है अभी पिछले साल भर में। उसके अलावा बात करें गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, तो चीताओं का जो दूसरा घर माना जाता है वो गांधी सागर को माना जाता है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा हम लोग पन्ना की बात करें अगर, तो पन्ना आपको पता है कि केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट के लिए काफी फेमस रहा है, क्योंकि उस प्रोजेक्ट के वजह से पन्ना इफेक्ट भी हो रहा था। इसके अलावा पेंच आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे है। इसके अलावा दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी चर्चा में थी, तो आप ये सारी चीजें ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एकमात्र स्थान है जहां भारतीय जंगली गधा, जिसे स्थानीय रूप से खच्चर कहा जाता है, वह पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा दूसरा स्टेटमेंट है, यह अभ्यारण्य रबारी और भरवाड़ जनजातियों की एक बड़ी आबादी का घर है, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है कि कहां की बात हो रही है, किस जगह की बात हो रही है, किस अभ्यारण्य की बात हो रही है। ऑप्शन है जंगली गधा अभ्यारण्य, बन्नी घास का मैदान, वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य या फिर कच्छ रेगिस्तान अभ्यारण्य, ठीक है। तो अगर हम बात करें इसकी, तो ये एकमात्र स्थान है जहां भारतीय जंगली गधा पाया जाता है। अब इसी के साथ हिंट आपको दिया गया है कि ये एकमात्र स्थान है और ये स्टेटमेंट सही है और यहाँ भारतीय गधा पाया जाता है। अब ऐसी ही जगह पे तो अभ्यारण्य बनाएंगे, तो इसलिए आपका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाता है, जंगली गधा अभ्यारण्य। और इसे यहाँ पे लोकल लैंग्वेज में खच्चर कहा जाता है। यहाँ पे दो जनजातियां हैं जो काफी प्रोमिनेंट है, भरवाड़ और रबारी, ठीक है। और ये सारी चीजें जो है वो गुजरात में है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं एक बार मैप पे भी। यहाँ पे आप पाएंगे कि ये गुजरात का मैप है और ये जो है आपका ग्रेटर रन ऑफ कच्छ और ये है आपका लिटिल रन ऑफ कच्छ। इस लिटिल रन ऑफ कच्छ के अंदर जो है आपका ये आ, जो Wild Ass Sanctuary जो है वो यहाँ पे स्थित है, ठीक है, ये गुजरात के अंदर। और जब हम लोग इनके आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो ये भी लीस्ट कंसर्न है, ठीक है। जब हम लोग वाइल्ड एस की बात करें, जंगली गधों की बात करते हैं, तो ये भी लीस्ट कंसर्न है, ठीक है। और अगर हम लोग इनके आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो ये जो है आपके नियर थ्रेटन्ड है, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इनके बारे में कुछ बातें यहाँ पे लिखी गई है। इनके ऊपर जो है इस तरीके की आप धारियां देखने को मिलती है और ये नियर थ्रेटन्ड है। अगर हम लोग साइट्स के बारे में बात करते हैं तो इनका स्टेटस है, इनको अपेंडिक्स दो के अंदर रखा गया है। और अगर हम लोग इनको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में बात करें 1972, तो इनको शेड्यूल एक के अंदर रखा गया है, पहली अनुसूची के अंदर रखा गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
पांचवा सवाल है, कुमकी हाथियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये प्रशिक्षित बंदी एशियाई हाथी है, वे घायल जंगली हाथियों को पकड़ सकते हैं, बचा सकते हैं, उनका इलाज कर सकते हैं और उन्हें मानव बस्तियों से दूर भगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है तीसरा, तमिलनाडु में हाल ही में बासठ कुमकी हाथियों को अन्य राज्यों में स्थानांतरित किया है, ठीक है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो पहली बात करें अगर हम लोग कुमकी हाथियों के बारे में, ये चर्चा में इसीलिए थी कि इनको एक राज्य से दूसरे राज्य में भेजा गया है सहायता के लिए, जहां पे भी ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होते हैं या फिर ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, वहां पे इनको भेजा गया है। यह प्रशिक्षित बंदी एशियाई हाथी है, ये बिल्कुल सही है, ये प्रशिक्षित है और ये कैप्टिविटी में रखे जाते हैं, यानी कि ये बंदी हाथी होते हैं। दूसरा, घायल जंगली हाथियों को पकड़ सकते हैं, हालांकि ये खुद नहीं पकड़ते, ये अपने जो इनके चलाने वाले होते हैं उनकी सहायता से, जो महावत होते हैं उनकी सहायता से ये बेसिकली इन जंगली हाथियों को पकड़ते हैं और उनको एक एरिया से दूसरी एरिया में ले जाते हैं और उनका इलाज भी किया जाता है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये दूसरा वाला स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तमिलनाडु ने हाल ही में बासठ कुमकी हाथियों को स्थानांतरित किया है दूसरे राज्यों में, तमिलनाडु ने नहीं बल्कि ये कर्नाटक ने किया है, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे कि ये कर्नाटक ने किया है, तमिलनाडु ने नहीं किया है। और जब हम तमिलनाडु की बात करते हैं तो सबसे अच्छे कुमकी हाथी जो है वो तमिलनाडु में पाए जाते हैं, ये बात एक अलग से फैक्ट है जो आप ध्यान रखेंगे। तो तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है, पहला और दूसरा सही है, ऑप्शन ए जो है आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए ये कुमकी हाथी है और ये इनके महावत है जो इनको यूज करते हैं, आ, जो ऐसे कोई एरिया जहां पे हाथी आतंक मचा रहे हैं या फिर जंगली हाथी अगर घुस आए हैं तो उनको वहां से हटाने के लिए, ठीक है। और ये एलिफेंट रिजर्व्स के बारे में यहाँ पे एक मैप दिया गया है जो आप ध्यान में रखेंगे। अभी हाल ही में अगर हम बात करें तो ये माना जाता है कि भारत में हाथियों की जो संख्या है वो 20% से कम हुई है, ठीक है। हालांकि जब हम लोग बात करते हैं state of elephants in India report, so वो लास्ट टाइम 2017 में आई थी। हालांकि ये रिपोर्ट हर पांच साल में पब्लिश होती है, लेकिन पिछले साल सरकार नहीं कर पाई। हालांकि इस रिपोर्ट का एक हिस्सा पब्लिश करके रखा गया था जो कि सर्कुलेशन में अभी आया नहीं है, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि 20% की गिरावट हो रही है इनकी संख्या के अंदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एशियाई हाथियों के बारे में कुछ यहाँ पे फैक्ट्स दिए गए हैं, अगर आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अगला सवाल है, Mudumalai Tiger Reserve के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह तमिलनाडु राज्य में तीन राज्यों अर्थात कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के त्रि जंक्शन पर स्थित है या ट्राई जंक्शन पर स्थित है। दूसरा है, यह नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व भारत में पहला बायोस्फीयर रिजर्व का एक हिस्सा है, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम लोग इसके बारे में बात करें Mudumalai Tiger Reserve के बारे में, तो आप देख लीजिए कि ये जो है नीलगिरीज का हिस्सा है। ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि जब हम इसकी लोकेशन देखेंगे तो आप पाएंगे यहाँ पे आप देखिए कि इस एरिया में ये जो एरिया है ये आपके वेस्टर्न घाट है, ये आपके ईस्टर्न घाट है और ये कॉन्फ्लुएंस का रीजन है जहां पे वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट मिलते हैं। और ये कहां मिलते हैं? ये नीलगिरीज में मिलते हैं। जब नीलगिरी में मिलते हैं आप देखेंगे यहां से नीलगिरी स्टार्ट होता है और यहां तक भी ये नीलगिरी की बातें हो रही है, ठीक है। तो ये नीलगिरी का हिस्सा है और नीलगिरी के इस हिस्से में आपको यहां मिलेगा मदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या मदुमलाई अभ्यारण्य। तो आप ये कहेंगे कि ये बिल्कुल नीलगिरी का हिस्सा है। और दूसरी बात, जब हम नीलगिरी की बात करें तो नीलगिरी तीन राज्यों में फैला हुआ है, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक, ठीक है। तो मदुमलाई भी इसके ट्राई जंक्शन पे स्थित है, इधर नीचे की तरफ केरल, ऊपर की तरफ कर्नाटक और इस तरफ तमिलनाडु, ठीक है। तो आप ये बात ध्यान रखेंगे। चलिए वापस आ जाते हैं सवाल पर। यह तमिलनाडु राज्य में है और तीन राज्यों अर्थात कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के ट्राई जंक्शन पर स्थित है, ये बिल्कुल सही है। दूसरा, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व भारत में पहला बायोस्फीयर रिजर्व का एक हिस्सा है, ये बात भी सही है। हमने देखा है कि जब हम मधुमलाई की बात करें तो ये नीलगिरी का हिस्सा है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी जो है वो आपका सही उत्तर होगा यहाँ पे। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। बागमती नदी के संदर्भ, संदर्भ में या संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह नेपाल और भारत के बीच एक सीमा पार नदी है, यानी कि ट्रांस बाउंड्री रिवर है। दूसरा, पशुपतिनाथ मंदिर इस नदी के किनारे पर स्थित है। यह बेसिन कुमाऊं हिमालय के तीन अलग अलग अक्षांशीय भौतिक क्षेत्रों पर्वत, शिवालिक और तराई से होकर गुजरती है। इनमें से कितने कथन सही है? ठीक है, पहला स्टेटमेंट देखते हैं। यह नेपाल और भारत के बीच सीमा पर एक नदी है, बिल्कुल ये सही है, क्योंकि बागमती नदी अभी चर्चा में इसलिए रही थी, आपको पता है नेपाल और बिहार दोनों जगह पे अभी बाढ़ के हालात हैं और बाढ़ की वजह से ये नदी जो है चर्चा में रही थी। जब अगर इस नदी की लोकेशन की बात करें तो आप यहाँ पे पाएंगे कि ये नेपाल से स्टार्ट होती है, फिर ये काठमांडू होते हुए ये बिहार के अंदर की तरफ आती है, तो मतलब भारत और नेपाल के बीच की एक नदी है। और ये काठमांडू में आपको पता होगा पशुपतिनाथ मंदिर है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इस नदी के किनारे पर यह मंदिर स्थित है, ठीक है। तो ये बात हो गई। तीसरा चीज है कि ये तीन अलग अलग भौगोलिक क्षेत्रों से होकर के भारत में आती है। तो आप देखिए ये जो हिस्सा है नेपाल का, ये आपका हिमालय का हिस्सा है, ठीक है। उसके बाद आपको पता उससे पहले ये जो आपके पर्वत है, फिर शिवालिक आते जाते हैं बीच में, और उसके बाद यहाँ पे एक तराई वाला हिस्सा है, आपको पता होगा तराई वाला हिस्सा जहाँ पे मधेसी ट्राइब वगैरह रहती है, और उसके साथ साथ यूपी के कुछ हिस्से भी है, यूपी बिहार के जो तराई में आते हैं। तो ये तीनों भौगोलिक क्षेत्रों से होकर के गुजरती है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है। चलिए वापस स्टेटमेंट पे आते हैं। पहला है कि यह नेपाल और भारत के बीच की एक सीमा पार नदी है, बिल्कुल सही है। पशुपतिनाथ मंदिर इसके किनारे पर स्थित है, यह भी सही है। बेसिन कुमायूं कुमाऊं हिमालय, कुमाऊं हिमालय की नहीं बल्कि ये नेपाल हिमालय, ध्यान रखिएगा कि कुमाऊं हिमालय जो है वो उत्तराखंड की तरफ पड़ता है, ठीक है। जैसे कि आप इस मैप में देखेंगे कि अगर हम बात करें तो नेपाल की तरफ ये जो हिमालय है ये नेपाल के हिमालय है, और ये इस तरफ कुमाऊं इस तरफ कहीं पड़ते हैं, ठीक है। तो इसलिए कुमाऊं से इनका कोई लेना देना नहीं है, इसकी वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। बाकी ये तीन भौगोलिक क्षेत्रों से निकलते हैं, पर्वत, शिवालिक और तराई, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। तो पहला और दूसरा सही है, केवल दो स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन बी जो है वो आपका सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, आठवां।
Tsangyang Gyatso चोटी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Tsangyang Gyatso जो हम बात कर रहे हैं चोटी की, तो रिसेंटली इसका नाम जो है दलाई लामा, सिक्स्थ दलाई लामा के नाम पे इसका नाम रखा गया था और चाइना इसमें काफी आप कह सकते हैं इसका ऑब्जेक्शन उठा रहा है इस चीज को लेकर के। हालांकि चोटी अरुणाचल प्रदेश में है, हमारा हिस्सा है, हम जो मर्जी नाम रखें, बट फिर भी इंटरनेशनल लेवल पे चाइना इसका एक इशू बना रहा था। तो यहाँ पे देख सकते हैं Tsangyang Gyatso छठवें दलाई लामा थे जिनका जन्म अरुणाचल प्रदेश के तवांग क्षेत्र में हुआ था। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है और फैक्चुअल स्टेटमेंट है। यह चोटी अरुणाचल प्रदेश के काराकोरम रेंज में स्थित है। आपको पता होगा कि जो काराकोरम रेंज है ये अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, ये लद्दाख हिमालय की तरफ है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। राष्ट्रीय पर्वतारोहण एवं साहसिक खेल स्थान संस्थान निमास जो जिसे चोटी पर अभियान चलाया रक्षा मंत्रालय के अधीन में काम करता है। जब हम निमास की बात करते हैं ये कहना चाह रहे हैं कि ये रक्षा मंत्रालय के अधीन में काम करता है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो स्टेटमेंट दो आपका गलत हो जाता है, पहला और तीसरा सही है, तो आप देखेंगे ऑप्शन सी जो है वो आपका सही उत्तर है यहाँ पे। अब आप एक बार इसके अगर हम लोकेशन की बात करें तो ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और दूसरा हमने न्यूज ऑलरेडी देख ली है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका अभ्यास प्रश्न है यहाँ पे, हाल ही में महाराष्ट्र के नागपुर में उद्घाटन किए गए ऑक्सीजन बर्ड पार्क के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा विकसित एक पारिस्थितिकी पहल है। दूसरा है, पार्क को प्राकृतिक पारिस्थितिकी प्रणालियों की नकल करने और स्थानीय और प्रवासी पक्षी प्रजातियों दोनों को संरक्षित करने के लिए डिजाइन किया गया है। तीसरा, इसका उद्देश्य मध्य भारत में मूल निवासी दुर्लभ लुप्तप्राय वृक्ष प्रजातियों को संरक्षित करना है, जिसमें भारतीय बेल और जंगल की पीली लौ शामिल है। आपको इनमें से देखना है कि कौन से स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो इनको पढ़िए, इनमें से सही स्टेटमेंट्स का चुनाव कीजिए और फिर इस आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ मैं आपसे आगे चाहूंगा, मैं फिर मिलूंगा आपसे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए have a good day, thank you.
Dear Viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।